हेलो फ्रेंड्स, आज आंवले का मुरब्बा हम डिफरेंट तरीके से बनाएँगे। तो आंवले को धो लिए हैं, चूल्हे पे रखे हैं कढ़ाई, पानी डाल के एक स्टैंड डाल देंगे। ऊपर से जालीदार बर्तन डाल के अब सारे आंवले को डाल के हम दो मिनट ढक के स्टीम करेंगे। ज़्यादा स्टीम नहीं करना है, नहीं तो आंवला ज़्यादा गल जाएगा। तो स्टीम हो गया है दो मिनट, सारे आंवले को निकाल लिए हैं। एक कॉटन के कपड़े से आप पोंछ दें, थोड़ा देर धूप लगा दें। धूप लगाने के बाद इसे फोक से चारों तरफ घुमा करके छेद कर दें अच्छे से सारे आंवले को। अब जिस बर्तन में मुरब्बा बनाना है पहले आंवले को डाल दें। आंवले का बराबर आप चीनी या गुड़ का इस्तेमाल करें। तो हम यहाँ पे दोनों फिफ्टी फिफ्टी इस्तेमाल किए हैं। जैसे हाफ़ के जी आंवला है तो हाफ़ के जी चीनी डालें या हाफ़ के जी गुड़। तो हम यहाँ पे अढ़ाई सौ ग्राम चीनी और अढ़ाई सौ ग्राम गुड़ का इस्तेमाल किए हैं। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे। अच्छे से मिक्स करके लो फ्लेम पे इसको पकाएं जिससे चीनी गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। कंटिन्यू इसे चलाते रहें जिससे जले नहीं। थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डाल दें जिससे इसका टेस्ट अच्छा हो। चीनी गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। इसे अब मीडियम फ्लेम पे इसे पकने देंगे। तब पंद्रह से बीस मिनट का वक्त लगा है। मुरब्बा बनके रेडी है। आंवले को एक बार चेक कर लें अच्छे से पका है कि नहीं। अब पाग भी गाढ़ी हो गई है, आप देख सकते हैं। गुड़ और चीनी मिला के अगर आप मुरब्बा बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी आपका मुरब्बा बनेगा। तो यहाँ पे हम ढक्कन से नहीं ढकेंगे, अभी कॉटन के कपड़े से ढके, नहीं तो इसका भाप अंदर जाएगा तो आपका मुरब्बा ख़राब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मुरब्बे की रेसिपी? अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ।